हेलो फ्रेंग्स विल्कम बैक टू मैं चानल शिखा बख्षी कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे खुश होंगे खुश होंगे तो भी टाइम हो रहा है साड़े दस नहीं पोने 11 हो गए हैं वो छोटा मोटा में काम और करने लग गई थी वरना मेरा का साड़े तस तक निपट गया था तो बच्चे स्कूल चले गए हैं हजमेड ओफिस चले गए हैं घर की क्लेनिंग हो चुकी है तो सुबा सुबा क्लेनिंग करके ही मुझे आपना ब्लॉक करना स्टार्ट करना अच्छा लगता है तो बस और आज है डेट 16 दिसमबर डेट मै मैं आज कहना नहीं चाहती थी क्योंकि 16 दिसमबर एक ऐसी डेट है जिसको हमारा देश भूला नहीं सकता दिल्ली वाले तो बिलकुल नहीं भूला सकते मैं निर्भया केस की ही बात कर रही हूं साथ साल हो चुके हैं निर्भया केस को लेकिन आज भी हम वही के वही ही है और बच्ची कोई सेफ नहीं है तो सारी की सारी चीज़े वही है कुछ नहीं बदा है कि सरकार पर हम थोपते हैं कि सरकार को कदम उठाने चाहिए लेकिन जो कदम है वो हमें अपने से पी उठाने पड़ेंगे मैं आपको अपना इंसिदेंट बताती हूं कि तो मैं बस में जा रही थी मैं बताऊंगी कभी आपको इंट्रो डेक्शन वीडियो में अपना शेर करूंगी आपके साथ कि मैं क्या करती थी यूट्यूब से पहले जरूर शेर करूंगी लेकिन जब मैं जॉब करती थी बस में जा रही थी तो एको सेट मिल गई थी तो आपके धर से और तो उसने एक बार मेरे यहां पर ऐसे कर आ, तो मुझे लगा कि शायद, satu second हाँ, तो मुझे लगा कि शायद यह गलती से घड़ दिया, तो मैं एक बारती से कर दिया। मतलब गलती से हाथ लग गया होगा लेकिन जब ये उसने देखा कि कोई साथ ही नहीं दे रहा है इसका तो वो बलकि मुझ पर ही बोलने लग गया मुझे बहुत तेज गुस्सा आया मैंने उसको आफ देखा ना ताफ देखा एक थपड खीचके लगा दिया हाला कि थपड का जवाब भी दे सकता था वो तो आगे मैं क्या करती म लेकिन मैंने उसको समय थपड मारा मुझ पर और अभी बस ना स्टॉप पर आके रुक रही थी तो मैंने उसको मतलब ऐसे धका मारते हुए बस से नीचे धका मार दिया इस बात पर भी लोग कुछ नहीं बोले चुपचाप सुन रहे थे जो औरत मिरे साथ पैठी थी वो भ जरोब बोलूगी इस बारे में लेकिन वही मैं आपको समझाना चाहती हूँ कि जब कोई लड़की किसी लड़की के साथ किसी औरत के साथ कोई छिटचाड होती है तो प्लीज आप भी बीच में आईए बीच में अपना इन्वार्मेंट दिखाईए आप भी उसके खिलास बोलिये मत शयर दीजे किसी को मत शयर दीजे जहां यह हम शयर देते हैं तो यही आगे जाके जो बनता है रेप होते हैं आगे जाके तो शुरुबात हमें न अपने से ही करनी है आज भी आप मेरे पर्स में देखेंगे न तो मैं अपने प्रोटेक्शन की चीजे जरूर रखती है तो मैं मेट्रो में सफर कर रही थी मैं मेट्रो बस दोनों को यूज करती थी तो मैं मेट्रो में जा रही थी अभी मैंने चेक पर्स में कुछ ऐसा है जो ठीक नहीं है, तो कुछ नुकिलिक चीज है आपके पर्स में, तो मैंने उनको खोल के दिखाया अपना पर्स, तो मेरे पर्स में से इतनी बड़ी कैंची निकली जो ओफिस के लिए यूज होती है न, इतनी बड़ी, तो उने ने बोला कि मैडम आप इतनी बड़ी कैंची लेकर क्यों पर्स में चलते हो, तो मैंने कल तो क्या हो गया, यह तो ओफिस ही उसके लिए है न, और फिर हो सकता है कि मैं अपने प्रोटेक्शन के लिए यह उसमें करके चलती हूँ इसको, तो उसमें कोई जवाब नहीं दिया, वो पुलिस भी जो ब रुपेगा आया था तब वो, आप ज़रूर रखी अपने पास उसको, तो मैं रखती थी उसको, और आज भी मेरे पास है लेकि मुझे मंगवाना है वो क्योंकि वो लिक कर गया मेरा, काफी टाइम से पढ़ा हुआ था, मुझे उसको यूस करने का मौका नहीं मिला है, और नहीं भगवान मुझे उसको यूस करने का मौका दे कभी भी, और अगर ऐसा मौका मुझे मिलता भी है यूस करने का, तो मैं पूरी कोशिश करूँगी कि वो मेरे पर्स में ही न रखा रह जाए, मैं उससे निकालूँ और मैं अगले बंदे के मूँपे वो स्प्रे कर डाल है, अच्छा हम ये बाते सुन कर अपने पर तो चुप कर सकते हैं लेकिन हमारे घर में भी बच्चे हैं, हम हमेशा उनको अपने से चिपका कर तो नहीं बैट सकते हैं, हम भारतों को भी भेजेंगे ना उनको, तो मन में डर क्यों पड़ा रहे, कि हमारा बच्चा भार जा है, है साईसलामत घर आएगा कि नहीं आएगा, ये डर है, ये खतम करना पड़ेगा lavender, ये हमें अपने से स्टार्ट करना पड़ेगा, क्योंकि जब कुछ होता है न, तब आसपास सरकारे नहीं होती हमारी, आसपास हमारा ही महुल होता है, हमारे में से ही कोई खड़ा होकर उसका साथ देगा, जिसके साथ ये हो रहा है, तो पहल हम नहीं करनी है, तो चलिए फ्रेंड्स, ये टॉपिक, तो टॉपिक ही रह जाता है, क्योंकि जब ये वारदाते होती है, तो उस समय बहुत जोश होता है सब के अंदर, सब केंडल मार्च लेकर निकलते हैं, गुस्सा निकालते हैं, तो वो वाले लोग तब कहां चले जाते हैं, जब हमारे आ टेस्ट करें, तब भी करें, कि आपके बस में, मेट्रो में, आपके आस पास, छोटी बच्चीओं के साथ, कोई बुरी नजर रख रहा है, या आपको लग रहा है, तो आप आवाज उठाएं, क्यों नि उठाते हैं, और लोगों और क्या करते हैं, वीडियो बनाने लग ज सान, उस समय, उस चीज में, उसका साथ दे, तो बात है, तो चलिए फ्रेंड्स, आज मेरा वीडियो बनाने का वैसा मन नहीं था बिल्कुल भी, लेकिन मैंने सोचा कि व्लोगीं बहुत दिनों से नहीं करिया, तो कर लेनी चाहिए, तो बस अब मैं जारी हूं किचन में, कि यही रेसिपी शेर करूँगी, बहुत सेंपल तरीके से बना रही हूं, यह एक फूल पड़ा था गोबी का, और एक यह ऐसे हो गया है, क्योंकि मेरे हस्बन आज गोबी के परांटे खाके गए हैं, तो थोड़ा सा मैंने निकाल दिया था इसके अंदर, बस यही बनाऊंग गोबी को जो कट करने का तरीका होता है, वो यहां से होता है, जैसे आपने बीचे से जो इसका हर ऐसे जो डंधल होते है, वो तोड़ दिये, तो उसके बाद जो यह तरीका होता है, यहां से आप कट करते जाएए, तब गोबी को छीलते जाएए, मतलब कट करते जाएए, औ और जो ऐसे कट-कट करके यह डंधल निकल आता है इसका, तो यह soft होता है बहुत, मैं तो गोबी में डालती हूँ यह, इसी में डाल देती हूँ, छोटा-छोटा कट करके टेस्टी लगता है, वैसे इसकी अलग से भी सबजी बनती है, ग्रेवी में डाल सकते हैं, तो टेस्ट जो गोबी का चूड़ा होता है, अगर आप ऐसे रफली कट करोगे तो चूड़ा-चूड़ा वाली गोबी हो जाएगी सारी, अगर आप ऐसे एक-एक दाना अलग करके गोबी को काटोगे तो फिर इतना ज्यादा चूड़ा नहीं होता इसका, छोटा-छोटा जो हो जाता ह जैसे ये तो भूबी को भी मैंने पानी में डाल दिया है जैसे पानी गरम होगा और उसके बाद भी गैस आफ करके ये एक दो मिनड़ तक इसी में पड़ी रहेगी उसके बाद मैं इसका पानी निकाल दूँगी और फिर सब्जी बनाएंगे इसकी तो यहां पर हमारी गोवी भी डन हो गई है मतब करम पानी में अची तरे मैं इसको अब मैं निकाल लूँगी पानी और यहां पर उसी पीच में मैंने आलू भी छील लेए हैं और साथ में तड़के की भी त्यारी कर लिए है इसलिए मैंने एक ले ली है अधरक लग्सन मैंने थोड़ा स में जाता करके ले दिया है कम से कम हिहा पर मैंने तीन मोटे लसन नहीं है जो बड़े लाले होते हैं वो और अदरक बी एक इंच अदरक कड़ाई में तेल गरम हो गया है और मैं डालागी उसमें जीरा और डालूगी थोड़ी से हींग और साथ में यह अद्रक लशन और हरी मिल्च मैं यह यह सबको कठा ही डालूगी तो बस थोड़ा सा जब यह इसमें कुख हो जाते हैं द्रक लशन थोड़ा सा रंग चेंज होता है तब प्याज एड़ करेंगी इसके अदर तो अब मैं डाल रही हूं इसके अंदर प्याज। प्याज को color change होने तक मैं इसमें fry कर लूगी। तो यहां मेरे प्याज भी हलके से fry हो गया है। बहुत बादा fry नहीं किया है। अब मैं इसी के साथ इसमें आलू डाल दूगी। आलू डाल रही हूं। और आडू को भी, इसके इंदर 2-3 मिनट तक च्राइ करूँगी, तो इसी बीच में मैंने पालक दोली थी, तो पालक पड़ी थी तो मैंने क्यों ना पालक वाला आटा गुंद लिया जाए, तो मैं पालक वाला आटा गुंद रही हूँ, क्योंकि सड़्डियों में ना हरी तो इस पालक को मैं थोड़ा सा चाकु से कट कर लूगी और पानी में बॉइलोने रखूँगी आप चाहें तो ऐसे भी गूल सकते हैं डारेक्टली आटे में डाल कर पत्तों को बिना कुक करें लेकिन मैं क्या करती हूँ थोड़ा सा टेस्ट टेवलप हो जाता है अगर आप ऐसे करके करते हैं इसलिए मैं इसको थोड़ा सा कुक कर लूए तो पालक के लिए जुपने पानी लिया है वो इतना ही लिया है जिससे मैं उसी पानी से आटा भी गुंद लूँ और यहां पर मेरे यह आलो भी कुक हो रहे हैं तो एक डो मिनाट हो गए थे अब मैं इसके अंदर गोबी एट कर रही हूँ तो बस गोबी एट करके अपना एक्षा मसाले एट कर रही हूँ सबसे पहले टालूँगी इसके अंदर हल्दी थोड़ी सी लाल मिच्को की हरी मिच में ने डाली है यह कलर के लिए है और टालूँगी सुखा धनिया नमक नमस आप अपने टेस्ट के कॉटिंग की डालिएगा और जिब भी बनने लगेगी तम मैं गर्म मसाला एक करूँगी तो अच्छी तरह इसको मिला लूँगी तो सब्जी को अच्छी तरह मैंने मिला लिया है और सिन फ्लेम पर अपने इसको ढग दूँगी और बीच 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 में इसको मैं हिलाती रहूगी क्योंकि हमने इसमें पानी नहीं डाला है इसको हिलाना जरूरी है बीच बीच में तो देखिए फ्रेंड्स यहां पर यह भी कोख हो गया है पालक और बस इसको ठंडा करूँगी तब ही आता गुदूँगी ऐसे ही निगुनते ना तो म मैंने भी थोड़ी कोख शॉपिंग करी है लेकिन क्या शॉपिंग करी है यह मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी इसमें नहीं कर पा रही हूं क्योंकि वह भी पॉलीवै मैंने खोला ही नहीं है आपी के साथ खोलूगी तो यहां पर एक बार फिर सेपी सब और यह पालग भी हाँ ठंडी हो गई हा इसी पानि के साथ में आटा गुन लूँगी आटे में आजकल मैं क्या कर रही हूं पहले में लेती थी आशिरवाद का बम्ति ग्रेइन लेकिन अब मैंने क्या करा है कि मैंने आटा तो नॉर्मल आट लिया है और उसके अंदर मैंने और और गैनिक रागी और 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 गैनिक सत्टू का जो वो आटा होता है ना सत्टू बोलते है ना वो चने का ही आटा होता है तो वो मिला दिया मैंने इसके अंदर तो पांच किलो मैंने आदा किलो आटे में मैंने आदा किलो रागी और आदा किलो चने का आटा वो मिला दिया पूरे डबे में मिला दिया है, अब जब भी मैं यूज़ करती हूँ, तो ये रागी और चले का आटा और ये सब मिक्स करके करती हूँ, मल्टी ग्रेन में यूज़ करती थी लेकिन ये मुझे जादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि ये मैंने इसके अच्छी चीज मिलाई है, तो हर बार एक पॉष्टिक नोटी बनती है, तो आप ये ऐसा कर सकते हैं, तो रागी बहुत अच्छी रहती है, मैंने अपनी वीडियो अच्छी रॉटी हो गया है, मैं फिर भी खिलाती हूं, जब तक खा रहा है, ऐसे ही मेरी बानी जब तक ऐसी चीज़ खाती थी लेकिन बच्चे मेरी बैटी नहीं खाती है, ऐसी चीज़ ना, मतलब रागी की खीर वगारा, ऑनी खाएगी, इस फॉर्म में तो फिर पी बच होती है थोड़ी इसी brownish में blackish में बनती है और इसके अंदर छोटे-छोटे से ये दाले भी दिख रहे होते है रागी के काले-काले से तो बस याटा गूल दिया है अब इसको रग दूंगी थोड़ी देर घी का हाथ लगा के फ्रिज में और जब लंच बनाऊंगी तब इसको यूस करूंगी तो आज हम इसको लंच में भी खाएंगे इसी आटे को और हम डिलर में भी एईर खाएंगे हरी-हरी रोटी है क्योंकि इससे पहले ही वो ड़न होगी कि मैंने थोड़ा और चला दी ऐसे तो बस सब जिवन के लेड़ी हो गई है तो बस मैं लेकर आँगी भा मैं हर्शु को ले आई थी स्कूल से और आदी दफ़ा मैं हरा धुनिया भी लेकर आई हूं और बस इसी से इसको गार्विश कर दोंगी और रोटी बनाऊंगी भूख लटी है और दुबारा सबजी एक बड़ी अच्छी तरह गरम करूंगी क्योंकि सबजी जल्दी से देघए सपि exact के दो रहे पर दृटी है जाते हैं और दूर जाते हैं तो ऐसा कुछ नहीं है अभी तक तो सब ठीक है बस अगर एक्जाम नहीं होता ना आज तो मैं उसकी चुटी करवा देती तो देखिए फरेंस गर्मा गर्म खाना बनके त्यार है तो ये आज का मेरा लुष्य है ये है पालक वाले पराथे नहीं है जो रोटी पे घह लगाते है ना रोटी उतारänderके वह मैं तविय पे लगा की इस्को प patreon बिय मुटी को ये पराथा नहीं है रोटी ही है तो path TWEl रोटी और साथ में गर्मा-गर्म सब्जी, तो ढूँआ कैसे निकल रहा है इस पे भी दिख रहा है अब मैं जा-री हूँ इसमें से एक रोटी हरश्यु की दो रोटी मेरी, तो हम खाने जा रहे हैं और सब्जी मैं काफी सारी खाती हूं सब्जी की मैं पहुश होगी तो सब्जी रोटी खाऊं ना खाऊं लेकिन सब्जी मैं जरूर खाती हूं और वह भी रोखी रोखी पहुश सारी खाती हूं तो यह भी आगा है टीवी देखते देखते इसपनी करना है हाई गयाईडुक्ञाइस बोलो बुर्लो ना अभी तो कहा ज़ीर कैसे आपको करना है हेलो करना है आपको सब्सक्से कर दो शार मारीइ और आपके हेंड मेरे क्या है यह दिखाऊ ये ख्ले से भी खेलता है ये आटा लेकर जाता है किचन से और ये उससे खेलता है चलो जो ममा लोती ख्लाई आटा से आटा नहीं बैश आटा और नहीं है खतम हो गया रोती बन गई ये देखो तो फ्रेंट इस वीडियो का एंड करूँगी और आज की वीडियो में कई सारी समझदारी की बाते करी हैं ये सरफ समझदारी की बाते ही न रहें हमें इन पर गौर करने की विजरूरत है इन पर शुरुवात अपने से ही करने की देर है और साथ मी मैंने शेयर किया आपके साथ अपना simple सा lunch routine अगर वीडियो पसंद आई है तो please like करिएगा वीडियो को share करिएगा आपके कुछ सुझाव हैं आपको मेरी वीडियो के बारे में अपनी सुझाव देना चाहते हैं अच्छी लगी है वीडियो तो comments करिएगा और मेरे चानल पर नहीं है मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चानल को subscribe कर लिजिए और अगर आपने subscribe कर लिया है तो bell icon को ज़रूर hit करिएगा जिसे मेरी हर न्यूँ वीडियो का notification आपको मिलता रहे है तो फिर में लेंगे एक नई वीडियो में